आज हम लोग बात करने वाले हैं B A part one history honours का पेपर वन का चैप्टर फाइव। चैप्टर फाइव का ये भाग फोर है। भाग थ्री तक हम लोग क्या पढ़े थे? हम लोग भाग थ्री तक ऋग्वैदिक काल के बारे में पढ़ रहे थे, कुछ ऋग्वैदिक काल के सामाजिक जीवन, आर्थिक जीवन, राजनीतिक जीवन, ये सब बहुत अच्छे से पढ़ लिए थे। अगर इससे पहले वाला भाग का वीडियो नहीं देखे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, प्ले लिस्ट का, वहां से देख सकते हैं, या इसी चैनल पर प्ले लिस्ट में भी जाकर देख सकते हैं। अब हम लोग पढ़ेंगे भाग फोर। अब भाग फोर में हम लोग क्या पढ़ेंगे, देखिए भाग थ्री तक बहुत अच्छा से कंप्लीट हुआ था। भाग फोर में हम लोग क्या पढ़ेंगे, अब ये हम लोग पढ़ेंगे उत्तर वैदिक काल के बारे में, और ऋग्वैदिक काल का कुछ पार्ट छूटा हुआ है तो वो भी अभी पढ़ेंगे हम लोग। चलिए हम लोग शुरू करते हैं। देखिए ये ऋग्वैदिक काल जो था उसके सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक जीवन के बारे में बढ़िया से पढ़ लिए थे। अब उस समय की कुछ नदियां हैं जिनका आधुनिक नाम कुछ और है, उस समय कुछ और मिलता है। ऋग्वेद में उस नदियों का नाम कुछ और मिलता है और आधुनिक समय में उन नदियों का नाम कुछ और रख दिया गया। देखिए ये समझना हम लोग को जरूरी है कि ये इस आधुनिक समय में उस नदियों के नाम क्या है, क्योंकि ये सब ऑब्जेक्टिव में आता है, ध्यान रखिएगा। ये लिख लीजिएगा कि जरूर ऑब्जेक्टिव में ये आएंगे ही आएंगे, ये ध्यान रखिएगा, ये कंफर्म आ जाते हैं, कोई ना कोई एगो दुगो आ ही जाएगा कि इसका प्राचीन नाम क्या है, इसका प्राचीन नाम क्या है। जैसे रावी को पारुष्णी नदी कहते हैं, रावी को कौन सा आ, आ, ये, आ, ये आधुनिक इसका नाम रावी नदी का आधुनिक नाम, आधुनिक नाम तो इसको रावी कहते हैं, और उसको प्राचीन नाम क्या है, पारुष्णी। प्राचीन नाम उस समय की ये सब नदियां हैं। देखिए ये सब पता कैसे चलता है कि ये लोग कहाँ पर आ रहे थे, ये सब इन नदियों का नाम जब आता है उसमें ना, ऋग्वेद में जब इन नदियों का नाम आता है तो इससे पता लगाया जाता है अच्छा ये नदी जो है यहाँ पर था, तो यानी यहाँ तक इनका विस्तार था, तभी तो नदी के नाम लिखे होंगे, तो इसीलिए यह पता चल जाता है। तो इनका प्राचीन नाम देखिए, रावी का प्राचीन नाम परुष्णी है, सतलज का क्या है, शत्रुदी है। अब देखिए इसको नाम याद कैसे रखेगा, देखिए पारू, र रहा है ना, र से रू, रावी, पारू यानी कि रावी, परुष्णी रावी, शत्रुदी सतलज, स से स से जो दोनों आ रहा है सतलज, ये याद कर लीजिएगा। ऐसे ही अपने ट्रिक बनाकर याद कर सकते हैं। आस्किनी, आस्किनी का ये चेनाब है, ध्यान रखिएगा, आस्किनी का ये चेनाब है, यानी कि चेनाब का प्राचीन नाम आस्किनी है। गंडक को सादा नीरा कहते हैं, ध्यान रखिएगा, सादा नीरा गंडक को कहते हैं, ये आता ही आता है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, ध्यान रखिए गंडक वाला सादा नीरा। ब्यास बिपाशा इसका नाम है, प्राचीन नाम क्या है, बिपाशा है। ब्यास नदी को क्या कहते हैं, बिपाशा। और विस्तता, विस्तता को क्या कहते हैं, झेलम, झेलम को क्या कहते हैं, विस्तता। तो ये देखिए कितना नदी, एक दो तीन चार पांच और छह, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको याद कीजिए, नोट अच्छा से बना लीजिएगा। ये सब ऐसे ही करके, ये नदी ऐसे करके, और ये दो लाइन के यहाँ पर तीर खींच दीजिएगा ऐसे। अब उसके बाद नोट आराम से बना लीजिए, ये कंफर्म ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। ये अगला है यज्ञ के विधान। वहां पर यज्ञ भी शुरू हो गए थे ऋग्वैदिक काल में, यज्ञ भी शुरू हो गए थे। अब यज्ञ शुरू हो गए थे ऋग्वैदिक काल में, तो उस समय देखिए चार पा, पांच तरह के, लगभग चार से पांच तरह के यज्ञ होते थे, लेकिन मुख्य जो इंपॉर्टेंट है वो तीन ही तरह का यज्ञ है। जो इंपॉर्टेंट पूछे जाते हैं वो तीन ही तरह का यज्ञ है। ऐसे यज्ञ करके और उसके तीन वैसे बना लीजिएगा। अब देखिए सबसे पहला अश्वमेध यज्ञ क्या होता है।
अश्वमेध यज्ञ वैसा होता है, अश्व का मतलब घोड़ा होता है, यानी कि इस यज्ञ में राजा के द्वारा घोड़ा छोड़ा जाता था। ध्यान से समझिएगा, ये अश्वमेध यज्ञ के बारे में अगर जब हम लॉन्ग क्वेश्चन लिखते हैं ना तो उसमें अश्वमेध यज्ञ के बारे में लिखना पड़ जाता है, तो उसको थोड़ा लंबा में बनाकर लिखना पड़ता है। देखिए तो अश्वमेध क्या होता था, यज्ञ जब होता था तो राजा के द्वारा एक घोड़ा छोड़ा जाता था, और ये घोड़ा जहां जहां जाता था ना राजा का उतना विस्तार क्षेत्र होता था। समझिए ऐसे, ये हो गया राजा का विस्तार क्षेत्र, यहाँ पर यज्ञ हुआ, और ये दूसरा राज्य, ये सब दूसरा राज्य, इधर वाला सब दूसरा राज्य है, और ये घोड़ा यहाँ से छोड़ा गया और ये घोड़ा चल गया इस दिशा में, और इस राज्य में यहाँ पर आ गया ये घोड़ा, कहाँ पर आ गया, यहाँ पर आ गया ये घोड़ा। आने के बाद तो ये राजा राजा के पीछे पीछे सैनिक भी चलते थे कि जो अगर इस घोड़ा को रोकेगा उसे लड़ाई हो जाएगा। यानी कि अब घोड़ा यहाँ पर चला गया तो अगर इस राजा ने, यहाँ वाला राजा ने अगर इस घोड़ा को कुछ नहीं किया, अगर घोड़ा को नहीं रोका, तो समझिए कि राजा क्या समझेगा कि हमारा ही क्षेत्र है, ये हमारा अधीनता स्वीकार कर ले, इसीलिए घोड़ा को जाने दे रहा है। और इसके पीछे पीछे सेना, मतलब सेना जा रहा था, जहां जहां घोड़ा जाता था ना उसके पीछे पीछे सेना जाता था। जो राजा उस घोड़ा को पकड़ ले, नहीं हम आपका अधीनता स्वीकार नहीं करेंगे, तो इस घोड़ा को पकड़ना पड़ता था, तो घोड़ा को पकड़ लिया, बस युद्ध वहीं पर चालू हो जाता था। यानी कि एक तरह से ये हो गया क्षेत्र विस्तार के लिए किया जाता था, अपने क्षेत्र विस्तार, क्षेत्र विस्तार। अब बताइए तो ये कैसे राजा जो होंगे वो इस यज्ञ को करवाएंगे, ताकतवर या कमजोर? इस यज्ञ को अश्वमेध यज्ञ कौन करवाएगा राजा? जो ताकतवर होगा वो, जो कमजोर होगा वो? जो ताकतवर होगा वही राजा करवाएगा। मान लीजिए ये राजा कमजोर है, ये अश्वमेध करवा कर ये घोड़ा छोड़ दिया, आइए राजा घोड़ा को पकड़ लिया, युद्ध हुआ, पता चला कि इसी ने इस पर कब्जा कर लिया, लो अश्वमेध यज्ञ करवाए थे इस पर कब्जा करने के लिए, तब तक इसी पर कब्जा हो गया। ध्यान रखिएगा, अश्वमेध यज्ञ वही राजा करवाते थे जो कि ताकतवर होते थे, अपने क्षेत्रफल विस्तार के लिए करवाते थे। एक तरह का हुआ ना कि किसी को लड़ाई के लिए आमंत्रण देना, किसी को लड़ाई के लिए क्या करना, आमंत्रण देना हो गया इस युद्ध में। आ, आगे बढ़ते, राजसूय यज्ञ, यह यज्ञ करवाया जाता था राज्याभिषेक के समय, राज्या अभिषेक के समय करवाया जाता था। यानी कि जब कोई राजा बनता है और राजा बनने का जो विधिवत घोषणा होता है वो क्या होता है, राज्याभिषेक होता है। ये आज से ये राजा रहेंगे और कुछ कुछ कहवाया जाता है कि जैसे कि ये आज से इस राज्य के राजा होंगे, जनता की पूरी रक्षा की जिम्मेवारी इन्हीं को होगी, जो भी करेंगे जनता के लिए अच्छे के लिए करेंगे, ये सब होता है। मंत्रों का उच्चारण होता है, ये सब एक विधि विधान होता है। क्या करवाना, राज्याभिषेक करवाना। हर सभी राजा लगभग राजा जब बनते थे तो अपना विधिवत जब घोषणा करवाते थे तो ये राज्याभिषेक जरूर करवाते थे। तो उसी समय ये कौन सा यज्ञ करवाया जाता था, राज्य राजसूय यज्ञ करवाया जाता था। अब वाजपेयी यज्ञ क्या होता था, ये शक्ति प्रदर्शन के लिए करते थे राजा, शक्ति प्रदर्शन। अब समझिए, अपना ताकत दिखाना पड़ोसी को, ये राजा हो गया ना, पड़ोसी को ताकत दिखाकर डराना, बात यही होता है ना। देखिए अगर किसी से हमको हमको अगर किसी से बिना लड़े युद्ध जीतना है तो उसके मन में अपने प्रति भय भय बना दीजिए कि उसके मन में भय रहे आपसे, आपसे ये भय रहे कि वो आपसे लड़े ना। तो भय बनाने के क्या अपना ताकत दिखाना पड़ेगा, हम इतने ताकतवर हैं, हम इतने ताकतवर हैं। मूवी में देखे हैं गुंडा क्या करता है, मूवी मूवी में देखे होंगे, गुंडा क्या करता है, आकर एगो को पीट देता है तो बाकी सभी लोग वहां आके डर जाते हैं, डर जाते हैं ना। तो पीटा तो एक ही को है, लेकिन बाकी जो सौ लोग दो सौ लोग देख रहे होते हैं वो क्या होते हैं, डर जाते हैं। यानी कि सबसे वो लड़ाई नहीं किया, लड़ाई सिर्फ किससे किया, एक ही को अपना ताकत दिखाया, और क्या हुआ, इतने लोगों पर प्रभाव पड़ गया। ठीक वैसे ही वाजपेयी युग में लड़ाई वड़ाई ना करता था ये सब, ये सब अपना क्या करता था, शक्ति प्रदर्शन। यानी कि ये वाजपेयी यज्ञ, ये दिखाई दे रहा है ना वाजपेयी यज्ञ, यहाँ के इसका लिख देते हैं यहाँ पर शक्ति प्रदर्शन, शक्ति प्रदर्शन। अब दिखाता था कि हमारे पास हथियार कितना है, हमारे पास सैनिक कितने हैं, कुशल सैनिक कितने हैं, सबको इन्विटेशन देता था। इसमें वाजपेयी यज्ञ में सबको आसपास वाला पड़ोसी वाला राज्य जो राजा होते थे ना पड़ोसी वाला, सबको इन्विटेशन मिलता, आइए आइए हमारे पास, हम कौन यज्ञ करवा रहे हैं, वाजपेयी यज्ञ करवा रहे हैं। कौन सा, वाजपेयी यज्ञ। ये नहीं पता था कि वो क्या करने के लिए बुलाता है, अपने दिखाने के लिए, देखो हमारे पास कितना ताकत, लड़ना भी मत गलती से। तो यही शक्ति प्रदर्शन के लिए होता था ये यज्ञ। और इसमें घोड़ा पूरा दौड़ाया जाता था पूरा तेज में, पूरा सारे जो हथियार दिखाया जाता था, देखो हमारे पास ये हथियार है, इतने अच्छे सैनिक है, इतने कुशल सैनिक है, ये सब दिखाया जाता था। किसको, पड़ोसी वाले राजा को, कि कोई आक्रमण ना करे। अगर देखिए कहा जाता है ना कि अपने घर में अगर शांति चाहिए तो युद्ध के लिए हमेशा तैयार रहना है। युद्ध के लिए हमेशा तैयार रहिएगा तो अपने घर में एकदम शांति रहेगा। कैसे, पड़ोसी को ये पता है कि थोड़ा सा इधर उधर करेंगे तो पीट देगा, थोड़ा सा इधर उधर करेंगे तो क्या कर देगा, पीट देगा, तो कभी लड़ाई नहीं करेगा। और पड़ोसी को पता चल जाएगा कि आप युद्ध के लिए तैयार नहीं है तो आप तो हमेशा लड़ाई करता रहेगा कि ये कुछ करेंगे, ये कुछ नहीं करेंगे। इसीलिए अगर अपने घर में शांति चाहते हैं तो युद्ध के लिए घर के मतलब अपने राज्य में, राजा को ये कहा जाता था कि अगर अपने राज्य में शांति चाहते हैं तो आपको युद्ध के लिए हमेशा तैयार रहना होगा। हो गया ये यज्ञ के बारे में हमें लगता है कि इतना समझ में आ गया होगा, इतना नोट्स बना लिया होंगे ना, नोट्स बना लिया अच्छा से। अब इसको मिटाने वाले हैं। ये हो गया हम लोगों का खत्म, मतलब ये चैप्टर अभी खत्म नहीं हुआ है, ये ऋग्वैदिक काल खत्म हो गया। ये अच्छा से समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग, चलिए अब हम लोग बात करेंगे ऋग्वैदिक काल के बाद में कौन आया, उत्तर वैदिक काल। क्योंकि वैदिक काल को दो भागों में बांटा गया। वैदिक काल समझिए ऐसे, वैदिक काल, वैदिक काल को दो भागों में, कितने भागों में, दो भागों में। पहला ऋग्वैदिक काल, ऋग्वैदिक काल, ऋग्वैदिक काल। दूसरा कौन था, दूसरा था उत्तर वैदिक काल, उत्तर उत्तर वैदिक काल। अब बताइए तो समय कब से कब तक था उत्तर वैदिक काल? इसका समय था पंद्रह सौ से एक हजार था ईसा पूर्व, एक हजार ईसा पूर्व, यही था ना। और इसके बाद इसका कितना था, एक हजार से छह सौ ईसा पूर्व, छह सौ ईसा पूर्व था, यही था ना इसका छह सौ ईसा पूर्व। अब ये ऋग्वैदिक काल के बारे में तो पढ़ लेते हैं, अब उत्तर वैदिक काल के बारे में पढ़ते हैं।
यहाँ पर तो ज्यादा वृद्धि विकास नहीं हो पाया। फिर ऋग्वेद की रचना हुई, थोड़ा बहुत युद्ध करना जानते थे, घोड़ा का ये पशुपालन थोड़ा सा जानते थे और कृषि हल्का सा जानते थे, हल्का सा एकदम कृषि जानते थे, ज्यादा कृषि के प्रमाण नहीं थे, ज्यादा कृषि नहीं जानते थे। लेकिन यहाँ पर मनुष्य का विकास का सबसे सर्वोत्तम ये काल माना जाता है, ये सबसे उत्तम काल माना जाता है, यानी कि मनुष्य के विकास का सर्वोत्तम काल, मनुष्य के विकास का सर्वोत्तम काल, विकास का सर्वोत्तम काल, सर्वोत्तम काल काल माना जाता है, माना जाता है, क्योंकि इस काल में बहुत सारी रचनाएं हुई, रचना दर्शन के क्षेत्र में भी बहुत सारा हुआ, मतलब बहुत सारा वृद्धि विकास हुआ, कृषि के क्षेत्र में बहुत सारा वृद्धि विकास हुआ, कृषि के क्षेत्र में पशुपालन, युद्ध भी करने लगे, राजा एक बड़े संगठन में रहने लगे, यज्ञ करवाने लगे, धार्मिक दृष्टि से भी ये सब महत्वपूर्ण होने लगा। देखिए कैसे ये क्या होने लगा यहाँ पर, बाकी तीनों वेदों की रचना, और अब बाकी तीनों वेद कौन कौन थे, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, बाकी तीनों वेदों की रचना, फिर आरण्यक की रचना, ब्राह्मण ग्रंथ की रचना, वेदांग की रचना, ये सब कहाँ पर हुआ, ये सब उत्तर वैदिक काल में ही हुआ। अब इसको जानने का स्रोत क्या है, जैसे ऋग्वैदिक काल को जानने का स्रोत ऋग्वेद से जितने भी मंत्र मिलते थे ये सब मिलते थे, ये सब से पता चल जाता था कि ये ऋग्वैदिक काल के लोग कैसे थे, वहां के मतलब कितना दूर में क्षेत्र विस्तार सब। लेकिन इसका जानने का स्रोत बहुत सारा उपलब्ध हो गया, जैसे तीनों वेद, तीनों वेद। अब तीनों वेद में कौन कौन थे, तीनों वेद में था पहला था ये, ये वो ऋग्वेद हो गया, तो ऋग्वेद के बाद तीनों और वेद बचेंगे ना, तीनों वेद थे। अब वेद तो ऐसे चार गो होते हैं, लेकिन एक गो तो ऋग्वेद था, तो ऋग्वेदिक काल में नहीं, इसमें तीन गो वेद की रचना हुई। और कौन कौन वेद थे, यजुर्वेद, यजुर्वेद, उसके बाद सामवेद, सामवेद, उसके बाद अथर्ववेद, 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 ये तीन गो वेद। बाकी तीन गो वेद की रचना इसी काल में हुई। उसके अलावा और किसकी रचना हुई, आरण्यक, आरण्यक, उसके बाद उपनिषद, उपनिषद, उसके बाद ब्राह्मण ग्रंथ, ये सब उसी में रचना हुआ, ब्राह्मण ग्रंथ। उसके बाद ब्राह्मण ग्रंथ के बाद फिर एक और हुआ वेदांग, वेदांग, ये सब की रचना इसी काल में हुई, ध्यान रखिएगा। तो इसको अच्छा सा नोट्स बना लीजिएगा, इसको अच्छा से जानने का महत्वपूर्ण स्रोत अगर आपको कह दिया जाएगा लिखने के लिए ना, उत्तर वैदिक काल के जानने का महत्वपूर्ण स्रोत, तो जब रचना इसका हुआ तो जानने का कौन सा महत्वपूर्ण स्रोत होगा, यही सब, ये यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, अरण्यक, उपनिषद, ब्राह्मण ग्रंथ, वेदांग, ये सब जानने का महत्वपूर्ण स्रोत है, ध्यान रखिएगा। इसको नोट्स में पहले लिख लीजिए, लिख लीजिए, इसके बाद हम मिटाते हैं इसको, चलिए मिटाते हैं इसको, ये अच्छा से अच्छा से इसको नोट्स में लिख लीजिएगा। ये सब इसके जानने का स्रोत हो गया।
और देखिए यहाँ पर और और अब क्या हुआ, सर्वोत्तम काल माना जाता है, विकास का सर्वोत्तम काल माना जाता है, क्योंकि यहाँ पर सबसे पहली बात कि लोहा का खोज हो गया, यानी कृषि में कृषि में एक क्रांतिकारी परिवर्तन आया, क्रांतिकारी क्रांतिकारी परिवर्तन आया परिवर्तन आया क्योंकि आया क्योंकि लोहा का लोहा का उपयोग शुरू हो गया था, उपयोग शुरू हुआ शुरू हुआ। अब ध्यान रखिएगा, ये सबसे बड़ा क्रांति है लोहा का उपयोग। लोहा का उपयोग शुरू होने से कहीं क्रांति नहीं आया, युद्ध में भी वृद्धि हो गया, हथियार बनाए जाने लगे, अच्छा अच्छा युद्ध में भी वृद्धि हुआ और कृषि में भी, दोनों में वृद्धि हुआ। अब देखिए कृषि में तो क्रांतिकारी परिवर्तन आए ही आए, साथ में युद्ध में भी बहुत ज्यादा परिवर्तन आ गए। क्यों? क्योंकि हथियार बनाए जाने लगे, घोड़ा पहले से ही था उनको, घोड़ा तो पहले से उनके पास था, अब बनाए जाने लगे मतलब नुकीले हथियार बनाए, धारदार तेज एकदम हथियार बनाए जाने लगे, जिसके कारण युद्ध में भी युद्ध में भी प्रगति आया। प्रगति युद्ध में क्या, युद्ध के में वृद्धि हो गई, युद्ध की संख्या में वृद्धि हो गई, क्योंकि राजाओं को दूसरा काम तो था नहीं, क्या का काम था, युद्ध लड़ना। तो ये लोहा का खोज होने से देखिए क्या क्या हुआ। उसके बाद चित्रित चित्रित धूसर मृदभांड धूसर मृदभांड बनाए जाने लगे, मृदभांड बनाए जाने लगे जाने लगे यानी कि मृदभांडों पर चित्र अंकित किए। मृदभांड मतलब मिट्टी के बर्तन, उस पर चित्र बनाए जाने लगे। यहाँ पर क्या हुआ, मृदभांडों पर चित्र, और कृषि जब कृषि जब उन्नत अपने शिखर पर पहुंचा ना कृषि, तो मृदभांड की संख्या में वृद्धि हो गई, मृदभांड बहुत बनाए जाने लगे। क्यों बहुत बनाए जाने लगे? और अच्छा कलर से अच्छा बढ़िया बनाए जाने लगे, क्योंकि मान लीजिए चावल हो गया या कोई और भी मान लीजिए कोई और अन्न हो गया, तो उसको रखने के लिए जगह तो चाहिए ना, उसको रखने के लिए क्या चाहिए, जगह। अब बाहरी खुला में रख दीजिए, खराब नहीं हो जाएगा। उसके लिए क्या करते थे ये लोग, मृदभांड बनाते हैं, यानी कि मिट्टी के बर्तन, उसमें जो कि सुरक्षित रहता था। तो यही अब उतना देखिए शिकार पर थोड़ा कम ध्यान, शिकार बोल रहे हैं, पशुपालन पर पशुपालन पर थोड़ा कम ध्यान होने लगा इनका, और ये कृषि पर इनका बहुत ज्यादा ध्यान होने लगा। कृषि पर क्या किया, बहुत ज्यादा ध्यान केंद्रित किए। उसके बाद सबसे पहला इसका रचना, इसमें वेदों को तीनों देख लेते हैं कि तीनों वेद में क्या क्या था। पहला यजुर्वेद, यजुर्वेद यजुर्वेद यजुर्वेद। अब समझिए यजुर्वेद क्या होता है, ये पहले भी यजुर्वेद के बारे में बताए हैं। इसमें यज्ञ के नियम एवं विधान लिखे गए थे, यज्ञ के नियम एवं विधान एवं विधान लिखे गए थे। किस तरह से नियम नियमतापूर्ण किस तरह से यज्ञ करना चाहिए, विधान लिखा गया था। ये गद्य एवं पद दोनों में लिखा गया था, गद्य एवं गद्य एवं पद एवं पद दोनों में लिखा गया था। और इसको कर्मकांडीय वेद भी कहते हैं। इसको क्या कहते हैं? कर्मकांडीय वेद भी कहते हैं। और इसमें यज्ञों के नियम और कठोपनिषद, उपनिषद इसी का उपनिषद है, कठो उपनिषद इसी का उपनिषद है, कठोपनिषद, ध्यान रखिएगा। तो ये यजुर्वेद के बारे में हो गया जानकारी। थोड़ा सा जानकारी ले लेते हैं सामवेद के बारे में। सामवेद, सामवेद के बारे में। अब देखिए सामवेद क्या था। साम का मतलब होता है गान, यानी कि जो सात सुरों की उत्पत्ति किससे मानी जाती है? सामवेद से ही। वहीं से सात सुरों की उत्पत्ति मानी जाती है। सात सुरों की उत्पत्ति, सुरों की उत्पत्ति उत्पत्ति हुई क्योंकि पहले जो मंत्रों को, जो भी वेदों में मंत्र थे उस, उनको क्या किया जाता था? गा गा कर याद किया जाता था। पहले तो वेद शुरू में लिखित तो थे नहीं, तो क्या किया जाता था? गा गा कर एक से दूसरे सुना कर जल्दी याद कर लिया जाता था। जैसे ये बहुत सारे गाना देखे होंगे या गीत देखे होंगे कि बहुत सारे लोग जो पढ़े लिखे नहीं होते हैं वो बस ऐसे सुन सुनकर गा गा कर क्या कर लेते हैं, याद कर लेते हैं। ठीक वैसे ही वेद के जो मंत्र थे उसको गा गा कर क्या किया जाता था, याद किया जाता था। इसीलिए सात सुरों की उत्पत्ति कहाँ से मानी जाती है? सामवेद से मानी जाती है। अब अथर्ववेद के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। अथर्ववेद, अथर्ववेद, अथर्ववेद। अब देखिए अथर्ववेद में ब्रह्म ज्ञान था, ब्रह्म ज्ञान के बारे में, ब्रह्म ज्ञान, औषधि के ज्ञान के बारे में, औषधि, औषधि की जानकारी, जानकारी यानी कि दवाओं के बारे में जानकारी, तंत्र मंत्र के बारे में जानकारी, तंत्र तंत्र मंत्र के बारे में जानकारी, ये सब किसमें मिलता है? अथर्ववेद में ही मिलता है। और इसका एक उपनिषद है कौन? मुंडको उपनिषद, मुंडको उपनिषद, इसी में से सत्यमेव जयते लिया गया। सत्यमेव जयते शब्द कहाँ से लिया गया? यहीं से। सत्यमेव जयते शब्द का नाम सुना है ना, यही मुंडको उपनिषद से ही सत्यमेव जयते लिया गया। हमें लगता है कि इतना तक बहुत अच्छा समझ में आ गया होगा। इसमें कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो, तब कमेंट में पूछ सकते हैं। हमें लगता है समझ में आ गया होगा।